तो हम देखते हैं लाक की बैंगल्स बनाने के लिए क्या चाहिए? सबसे पहले चाहिए लाक जो कि बनाता है लाक इंसेक्ट जो होता है पीपल, बबूल, बेर या कुसुम ट्री के ऊपर अब लाक जो होता है जल्दी ड्राइ हो जाती है इसलिए लाक जिसको हम बोलते हैं चपरी उसमें डालते हैं बेर्जा अब बेर्जा क्या है? यह है एक रेजिन जो बनाता है पाइन ट्री बेर्जा को करम किया जाता है तो उसके अंदर से टरपीन ओयल निकल जाता है और बेर्जा एक क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है अब बेर्जा और चपड़ी को equal amount पे mix किया जाता है in a big कडाई अब उसमें डाला जाता है white stone powder जिसको बोलते हैं गिया पत्थर उसके डालते ही उसका volume और consistency बढ़ जाती है तो ये हो गया आपका total raw material लाग का तयार जिसको हम wooden rod के उपर लगा देते हैं अब color करने के लिए अलग से चपड़ी के अंदर आप holy colors अलग-लग mix करो उसके blocks बनाओ heat करो और जैसे heat करते हैं लाग को heat के उसमें जो आपको color चाहिए वो लगाओ और लाग की चूड़ी तयार हो जाती है और चूड़ी का base बनाओ मेटल रिंग से जिससे चूड़ी की consistency और durability बढ़ जाती है hope it helps follow for more